शिवलिंग पर क्या अर्पित करने से कौन सी मनोकामना पूर्ण होगी? नंबर एक, शिवलिंग पर जल चढ़ाने से मन को शांति मिलती है। नंबर दो, शिवलिंग पर कच्चा चावल चढ़ाने से धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। नंबर तीन, शिवलिंग पर जौ चढ़ाने से लंबे समय से चली आ रही परेशानी दूर होती है और घर में सुख की वृद्धि होती है। नंबर चार, शिवलिंग पर गेहूँ चढ़ाने से सुयोग पुत्र की प्राप्ति होती है या संतान संबंधित कोई समस्या हो तो उसमें राहत मिलती है। नंबर पाँच, शिवलिंग पर काला तिल चढ़ाने से समस्त पापों का नाश होता है। नंबर छः, शिवलिंग पर जल में सफ़ेद तिल दूध के साथ मिलाकर चढ़ाने से सभी बीमारियों से राहत मिलती है। नंबर सात, लंबी आयु के लिए शिवलिंग पर सफ़ेद वस्त्र या जनेऊ अर्पित करें। नंबर आठ, अगर आपके घर में बच्चे की किलकारी अभी तक नहीं गूंजी है तो शुद्ध घी से शिवलिंग का अभिषेक करें। नंबर नौ, शिवलिंग पर दूध में चीनी मिलाकर चढ़ाने से बच्चों का मस्तिष्क तेज होता है। नंबर दस, शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाने से माँ लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। नंबर ग्यारह, शिवलिंग पर गंगा जल चढ़ाने से मनुष्य को भौतिक सुखों के साथ साथ मोक्ष की प्राप्ति होती है। नंबर बारह, शिवलिंग पर गाय के दूध से बना शुद्ध देसी घी चढ़ाने से शारीरिक दुर्बलता से मुक्ति मिलती है। नंबर तेरह, शिवलिंग पर शहद चढ़ाने से रूप और सौंदर्य की प्राप्ति होती है, साथ ही वाणी में मिठास आता है। नंबर चौदह, शिवलिंग पर अकांडे का फूल चढ़ाने से सांसारिक बाधाओं से मुक्ति मिलती है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। नंबर पंद्रह, शिवलिंग पर शमी के पत्ते चढ़ाने से सभी तरह के दुखों से मुक्ति मिलती है। नंबर सोलह, शिवलिंग पर धतूरा चढ़ाने से तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति होती है। नंबर सत्रह, शिवलिंग पर दूध में केसर मिलाकर चढ़ाने से शीघ्र विवाह का योग बनता है। नंबर अट्ठारह, शिवलिंग पर भस्म अर्पित करने से शारीरिक, मानसिक तथा पाप दोष से मुक्ति मिलती है। नंबर उन्नीस, शिवलिंग पर गुड़ चढ़ाने से पति पत्नी के मधुर संबंध बनते हैं। नंबर बीस, शिवलिंग पर चने की दाल चढ़ाने से शीघ्र विवाह का योग बनता है।
नंबर इक्कीस, शिवलिंग पर लाल मसूर की दाल चढ़ाने से मंगल दोष समाप्त होता है। नंबर बाईस, शिवलिंग पर काली उड़द चढ़ाने से राहु केतु तथा शनि शांत रहते हैं। नंबर तेईस, शिवलिंग पर पंचामृत चढ़ाने से सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। नंबर चौबीस, शिवलिंग पर जल में दुबा डालकर अर्पित करने से रोग दोष दूर होता है। नंबर पच्चीस, शिवलिंग पर दूध चढ़ाने से आरोग्यता की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान महादेव का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखें।